2024 Geneva Motor Show par MG Motor ने नए MG3 hatchback को pradarshit kiya hai. MG3 के द्वारा 0-100kph का दावा किया गया समय 8.0 seconds है, जो कि i20 के bahar deshon में rivals है। Chinese-owned British brand MG Motor ने नए MG3 hatchback को pradarshit kiya hai. ये Hyundai i20 के muqable में है और shuruwat में ये Europe में ही bikne wala hai, बाद में और भी marketon में uplabdh hoga. Naye MG3 का total output है 192 हॉर्स पावर। ये series या parallel hybrid mode में chalaya ja sakta hai. Bharat में is saal ke ant mein Gloster facelift aayega. Naye MG3 lekar aata hai naye styling aur adhik tech. Dusra generation ka MG3 naye looks aur petrol-hybrid powertrains ke saath aata hai. Yeh hatchback Renault Clio, Hyundai i20, Toyota Yaris aur Honda Jazz के muqable में है, जो कि vyavsayikta, efisensi aur akarshak performance par adhik dhyan dete hain. Naya look wala 3 duniya bhar mein agle teen saalon mein 20 se adhik naye MG models ke saath launch hoga, jismein se aadha new energy vehicles honge. Naya MG3 Shanghai design studio में डिजाइन किया गया था, जिसमें ब्रांड के वर्तमान के क्रॉसओवर्स और हैचबैक्स से स्टाइलिस्टिक इन्फ्लुएंस लिया गया है और ये प्योराइस फोर बियर से थोड़ा लंबा और चौखा है। इसका नया hybrid plus power train MG का पहला non plug in hybrid offering एक 102 HP 1.5 litre four cylinder petrol engine को एक 108 HP electric motor के साथ जोड़ता है, जिसे मिलकर एक सौ पंचानवे HP तक की कंबाइंड शक्ति मिलती है, जो क्लियो और यारीज हाइब्रिड से काफी ज्यादा है। ये भी तेजी से चलता है, 0-100kph का समय 8.0 seconds है। जबकि पुराना MG3 एक पाँच स्पीड ऑटोमेटेड मैनुअल या चार स्पीड ऑटोमेटिक गियरबॉक्स ऑफर करता था, नए कार का फ्रंट व्हील्स को एक तीन स्पीड ऑटो के थ्रू chalaya जाता है, मैनुअल ऑप्शन बाद में आएगा। MG ने इस सिस्टम के परफॉर्मेंस बेनिफिट्स को हाईलाइट किया, जो आमतौर पर हाइब्रिड्स में पाया जाने वाला CVT transmission से बेहतर है, दावा करते हुए कि उनका तीन स्पीडर लग को अवॉइड करता है और अधिक प्रतिक्रिया कर उत्तरपन्न देता है। इसके हाइब्रिड पावर ट्रेन के लिए MG3 को एक एक डॉट तिरासी के डब्ल्यू एच बैटरी मिलती है, जो छोटी दूरियां कवर करने के लिए काफी है। इसे series मोड में chalaya ja sakta hai, जहां इंजन एक जनरेटर के रूप में काम करता है, या फिर एक parallel hybrid के रूप में, जहां दो पावर सोर्सेज मिलकर पूरा 195 हॉर्स पावर आउटपुट देते हैं।
अंदर इसमें नए फ्लोटिंग ट्विन स्क्रीन्स है, एक सात डॉट शून्य इंच ड्राइवर्स डिस्प्ले और एक दस डॉट पच्चीस इंच इंफोटेनमेंट टच स्क्रीन जो नए ग्राफिक्स के साथ है और अधिक रिस्पॉन्सिव है। इसमें भी ये rivals के साथ बराबर के सुविधाओं और सुरक्षा फीचर्स को मिलता है। MG India lineup जबकि पिछले MG3 hatch को ऑटो एक्सपो 2020 में प्रदर्शित किया गया था, लेकिन अभी तक इसका Bharat में आने का कोई भी सूचना नहीं है। देश में MG Motor India वर्तमान में एस्टर, हेक्टोर और Gloster को बेचता है, साथ हाई कॉमेट ईवी और Z S EV SUV. Gloster facelift भी इस साल के अंत में मार्केट में आने के लिए तैयार किया जा रहा है। S J Motors को सपोर्ट करने के लिए प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।